Assalamu alaikum viewers, welcome to mama kids, कैसे आप लोग, उमीद करते हूँ कि आप सब ठीक ठाक और पुशबाश होंगे, और मैं भी अल्ला की फ़तल से बिल्को ठीक ठाक हूँ, तो viewers, आज मैं आए लाई हूँ, लेडीज के लिए special episode, जी हाँ, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कैसे हम लोग बचों की पनी बच्चियों के लिए या अगर बड़े हैं उनके लिए भी आप लोग यह desain कर सकते हैं, अगर आप interested है cutting में और training में, तो उन लोगों के लिए जो beginners हैं, उनके लिए यह easy step by step आपको बताऊंगी, कैसे आपको बासु बुसूरत एक design बना सकते हैं, जैसे कि थ पर ने हैं मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपनी कम्यूनिटी में शेयर कीजिए और जी हाँ साथ में बेल का एक अन्दबाना तो बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि यही बेल है जो आपके और मेरे बीच में हैं कनेक्शन तो आए इस पहले हम देखते हैं चैनल का इंट्रो उसकी बात स्टार्ट करते हैं अपनी आज की अबसूर्ट चलें आए हम लोग स्टार्ट करते हैं विर्स यह मेरे पास था यह अलफेबेटिकल कपड़ा आप देख सकते हैं और यह मैंने इशू के लिए सोचा कि आइडियल है क्योंकि गर्मियों में बच्चों को एक तो लॉन जो है काफी कमफोर्टेबल स्टाफ लगता है मुझे और सेकंड ली बच्चों को थोड़ सा कलरफूल और अलफेबेटिकल यह कार्णूस वगरे से यह होता है कि यह मेरे पास कोटन सिम्पल के कलर का कॉटन स्टफ है यह मेह पास पीसिस बच्च गाए थे इसमें लाइनिंग लगाने में हेल्फ इससे हईल्प अगो जाए ठीक है साथ में ही यह मेरे पास जोरी है, यह आप देख सकते हैं, लेस है, आप कोई भी लेस यूज कर सकते हैं, वाइट कलर में भी, मगर यह थोड़ा सा शिम्रिंग है, थोड़ा सा यह है कि इसको effective look, दे रहते हैं, queste is high double figure फोड़ा वह देख सकते हैं, फ्र जी वियूर्स पहले मैंने आगी गले के लिए मैंने यहां पर अगला बना दिया है उसको sketch कर दिया है 5.5 था और मुझे चाहिए था और 3 depth चाहिए थी तो इसका half मैंने कर दिया और back मैंने depth जो है वो 2 दे दिया है और साथ महीं आपको मैं बताती है चलू कि shoulders की हमेशा जो size आपके पास होगा वो आपकी यहां पर बोस के लिए भी sleeves के लिए उतना ही आएगा तो मुझे मेरे पास यहां पर इशो कता 6 तो मैंने यहां पर भी 6 का निशान लगा दिया है ठीक है तो आप यह स्ट्रेट लाइन यहां पर कर लें और जिन वी ओर्स को आइडिया नहीं है कि मैं इसलिए जली जली में कर रही हूँ जो मेरे नहीं है अगर आप मेरे चैनल पर तो आप पुरानी वीडियो में स्टिचिंग वगारा में जाकर आप देख सकते हैं कि उसम स्ट्रेम बना दिया है अब इसका यहां पर मैंने आपको पहले ही बता रहे था हाँ यह वन इंच हम लोग यहां पी उपर कटिंग करते हैं शोड़ा की ठीक है डाइपनल गले की पॉइंट के साथ अब हम लोग इसका सेंटर ले ले लेते हैं 3.5 तो यहां से हमारे पास हमेशा वन इंच तक्रीबन आप पॉइंट लगा दे तो उसके सरकल होगा ठीक है और यहां पे जो पॉइंट है जॉइन करने का हमें चाहिए होगा जैस्ट जो है हो 12 है ठीक है तो हम लोग उसका हाफ ले ले लेंगे 6 ठीक है यहां पर आजएगा तो यह बिल्कु सही जग होगी कटिंग के स्टिचिंग के लिए क्योंकि एक्जैक जो साइज है वही आपने ही नहीं करना होता कि स्टिचिंग के लिए भी आप रोगोंने हाफ इंच या वान इंच छोड़ में होती है अब हम लोग करेंगे नीचे बैक के लिए कर तो इस शर्ट की कटिंग हो गई है इसमें मैंने आप देख सकते हैं कि मैंने आपको सिर्फ गाइडलाइन के लिए यहां पे फिटिंग के लिए बैक और हिप्स के मेजरमेंट के आइडिया दिया है मगर हम लोग यहां पर straight टखेंगे क्योंकि हम लोग ने यहां पर कल्या लगानी है तो कल्यों के लिए यह है कि मेरे पास यह extra piece बच किया है मैंने सूच आ क्यों ना कल्या लगाएं और साथ मेहीं बीश में डिजाइनिंग हो जाएगी तो हम लोग lace भी लगा देंगे, piping भी कर लेंगे साथ में, तो कलियों के लिए आप लोगों ने उस shirt के ऊपर, आप लोगों ने शोल्डर से size नहीं लेना होता, आप लोगों जो यहां पर chest size होता है, तो उस से आपने इसको measure करना होता है, हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने दो कलिया नहीं काटनी, हमने बलके चार कलिया, तो उसके लिए यह आप देख सकते हैं, इस piece को मैं कर लोगी, चार हिसों में divide, ठीक है, यह 7 है, तो हमारे पास each कलिया आजाएगी 3.5, चार कलिया में काट चुकी हूँ, यह चार कलिया हमारे पास आगी है, दो फ्रंट के लिए और दो बैंक के लिए, ठीक है, अच्छा, साब में ही मैंने, यह मेरे पास extra pink color का कपड़ा अवेलिबल था, तो अगर आप pink कपड़ा नहीं है, तो बजार में आचकर तयार piping पी आती है, आप हो भी उस कर सकते हैं, एक्छुली यह मैंने काट दी है, इनको मैं double करकर, ठीक है, इन joints की बीच में मैं लगा दूँगी, और इसकी ऊपर पे आपको जो मैंने लेस दिखाई थी, उसकी लाइनी कर दो की, ठीक है, यूँगी तो आई मैं आपको stage करके दिखाती हूँ कि कैसे लगेगा, अभी मैं attach कर चुकी हूँ कलिया, तो front की कलियों में मैंने आपको पहले बताया था, कि मैंने पास लेस अवेलिबल था, shimmering कलर का, तो मैंने पहले उसकी piping लगाई है, और उसकी बात पहले मैंने लेस, और दुबार उपर मैंने front के कबड़ा रखा है, यह stitching की है, तो viewers, एक बात याद रखे, जब भी आप लोग इस तरह की piping and designing करें, तो जितनी कम stitching आए, सिलाई आपकी आए, उतनी अच्छी फिनिशिंग दिखती है, आप लोग की इतनी कम सिलाई कर ले कि आराम से आपकी piping भी एक दो मरतबा यूज करने के बाद शर्ट आप की piping जो खुल रही हो, ठीक है, यह में एक शोट कर लीजगा, और यह जो बैक की वह है, उसमें मैंने लेस नहीं दी, सिरफ पाइपिंग दी है, पिंक कलर की, आप द अब आप कहेंगे, स्लीप से मैंने क्ये किया है, बूर्स आप देह सकते हैं, यह कि इसके लिए, मैंने थोड़ी से कपड़ा रखा हुआ है, जिसे सब्सक्रा यह के लिए एकस्रा कपड था, बाजो शर्ट के कपड़ा था, उसके बाद भी परन पे मैंने आप परण भी शे लिए उसके लिए आप लोग मेरा पुराना वीडियो आप देख सकते हैं कि गला किस तर बनाया जाता है तो आए पहले हम लोग बनाते हैं गला और उसकी बाद हम लोग फ्रांट और बैक करते हैं अटैच तो चलें जी विर्स गले में बना चुकी हूं तुर्पाई भी कर अब बारी है हम लोग ने जो कलिया बनाई थी एक्स्ट्रा क्योंकि हमें जो चाहिए चैस जो था वो ट्रेल्फ था और यहां पर मेरे पास अविलीबल है 20 तो मैं यह जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको में यहां पर चुनडे दे दोगी यह अब देख सकते हैं विर्स के सिलाई मशीन से मैंने उसकी खुली सिलाई दे दी है और उसकी मदद से मैंने चुनटे लगा दी है अब हम लोग ने बैक वाले पे इसी तरह चुनटे देनी है ठीक है आप हाथ से भी चुनटे दे सकते हैं अब हम लोग ने बैक और फ्रंट जो हमारा है उपर से भी आपने इस साटेज करते हैं एक मिंदे हम पर से भान करें रहे हैं बुइल फूलागीकर हाफ से भाफ से प्लेट से घोषाने के पाद喔Pन के निए तो एक हाफ कोई यह तरी जा से बारगीकर है ठीक है वियूर्स कुछ है तो फाइनल ये हमारी शिर्ट हो गई है रेडी कुछ मेहनत से हम लोग अपने कपड़ों को चार चान लगा सकते हैं और डिफरेंट जानिंग कर सकते हैं तो वियूर्स कैसे लगी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और साथ में बेल का इकन दमाना दो बिलकुर मत भूलिए क्योंकि यही बेल है जो आपके और मेरे बीच में है कनेक्शन तो विविवर्स मुझे दे इजाज़त इंशालला मिलेंगे नेक्स कॉंटेंट के साथ बहुत जल्द मुझे अपनी दुआउ में याद रखेगा अपना और अपने बचों का ख्याल लखेगा तिल देन अलाहाफेश